A very good morning to one and all. आज हम इस चैप्टर को आगे बढ़ाएँगे और Non metals की physical properties के बारे में जानेंगे। So here are some physical properties of non metals. Non metals generally metals की कैरेक्टरिस्टिक के थोड़े ऑपोजिट होते हैं। जो कैरेक्टरिस्टिक्स मेटल्स शो करते हैं, Non metals उसकी ऑपोजिट प्रॉपर्टीज़ जनरली शो करते हैं। तो इसका ये मतलब ये हुआ कि जनरली जो Non metals होते हैं वो सॉफ्ट होते हैं। जैसे मेटल्स हार्ड होते हैं, ये सॉफ्ट होते हैं। मेटल्स लस्चरस होते हैं, मतलब उनमें चमक होती है। Non metals generally non lustrous होते हैं, उनमें चमक नहीं होती। They are non malleable. Metals को हम हैमर के साथ पीट पीट कर शीट्स में कन्वर्ट कर सकते हैं, Non metals को हम शीट्स में कन्वर्ट नहीं कर सकते। नॉन डक्टाइल, डक्टिलिटी प्रॉपर्टी होती है कि मेटल्स को हम वायर्स के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन non metals are non ductile. It means हम उनको वायर्स के रूप में कन्वर्ट नहीं कर सकते। They are non sonorous. Sonorous मतलब वो मेटल्स की तरह टन टन की आवाज़ नहीं पैदा करते अगर हम उनको किसी चीज़ से स्ट्राइक करते हैं तो। मेटल्स हीट और इलेक्ट्रिसिटी के गुड कंडक्टर्स गिने जाते हैं, लेकिन non metals are poor conductors of heat and electricity. Okay, तो Non metals हीट और इलेक्ट्रिसिटी के पुअर कंडक्टर्स होते हैं। थोड़ी सी और जानकारी हम Non metals के बारे में जानते हैं। हमने अभी डिस्कस किया कि Non metals जनरली लस्चरलेस होते हैं, उनमें चमक नहीं होती है, लेकिन ग्रेफाइट और आयोडीन ऐसे Non metals हैं जो चमक रखते हैं। ओके, ब्रिटल, अब यहाँ एक शब्द है ब्रिटल। ब्रिटल का मतलब क्या हुआ कि अगर कोई Non metal सॉलिड फॉर्म में है और हम उसको हैमर से स्ट्राइक करें तो वो भुरभुरा कर टूट जाएगा। ओके, वो शीट में कन्वर्ट नहीं होते हैं, लेकिन वो अगर हम उनको स्ट्राइक करें तो वो जैसे मिट्टी का ढेला स्ट्राइक करने से टूट जाता है, बिखर जाता है, कण कण में वो कन्वर्ट हो जाता है, उसी तरह सॉलिड भी भुरभुरा कर टूट जाएँगे। They are bad conductors of heat, electricity, सिर्फ ग्रेफाइट के अलावा। ग्रेफाइट एक ऐसा Non metal है जो इलेक्ट्रिसिटी का गुड कंडक्टर है। यहाँ पर एक और बात लिखी गई है, ब्रोमीन। देखिए नीचे, ब्रोमीन एक ऐसा Non metal है जो लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। ओके, अब हम आगे बात करते हैं Chemical properties की। इससे पहले हमने मेटल्स और Non metals की Physical properties के बारे में जाना है। अब हम जान रहे हैं मेटल्स और Non metals की Chemical properties कैसे होती हैं, मतलब वो कैसे रिएक्ट करती हैं अगर वो किसी भी चीज़ के संपर्क में आए तो। फॉर एग्जांपल जैसे लिखा है metals reaction with oxygen. Metal जब oxygen के साथ रिएक्ट करते हैं तो क्या बनाते हैं, Non metals जब oxygen के साथ रिएक्ट करते हैं तो क्या फॉर्म होता है। ये एक टेबल है, इसको अब हम बारी-बारी से इसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं रिएक्शन विद oxygen. अगर मेटल्स oxygen के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो क्या फॉर्म करते हैं, बनाते क्या हैं। यहाँ एक जनरल फॉर्मूला लिखा है, कोई भी मेटल अगर oxygen के साथ रिएक्ट करेगी तो वो मेटालिक ऑक्साइड बनाएगी। इसका एक छोटी सी रिएक्शन भी बताई है। Mg मतलब मैग्नीशियम प्लस oxygen. अगर मैग्नीशियम oxygen के साथ रिएक्ट करती है तो वो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाएगी। क्या बनाएगी? मैग्नीशियम ऑक्साइड। और अगर इसी मैग्नीशियम ऑक्साइड को मैं water के साथ डिज़ोल्व कर दूँ, water के साथ डिज़ोल्व कर दूँ और फिर उसका मैं नेचर जानने की कोशिश करूँ कि वो एसिडिक है कि बेसिक है, तो मैं एक लिटमस स्ट्रिप की हेल्प ले सकता हूँ और उस सॉल्यूशन में मैं जब ब्लू लिटमस पेपर को डालूँगा तो वो ब्लू ही रहेगा। It means कि वो नेचर में बेसिक है। तो मेटल्स जनरली बेसिक नेचर के होते हैं। इसके दूसरी तरफ हम Non metals की बात करते हैं। Non metals को जब हम oxygen के साथ रिएक्ट कराते हैं तो वो नॉन मेटेलिक ऑक्साइड बनाते हैं। इसका एक छोटा सा रिएक्शन देख लेते हैं। सल्फर जो कि एक Non metal है, उसको जब हम oxygen के साथ रिएक्ट कराएँ तो वो सल्फर डाइऑक्साइड बनाता है। ठीक है, sulphur plus oxygen will give rise to sulphur dioxide. और मेटल्स के ऑपोजिट सल्फर डाइऑक्साइड जो है, यानी जो नॉन मेटेलिक ऑक्साइड है, वो एसिडिक इन नेचर होते हैं। मतलब ये जो हमारे पास प्रोडक्ट मिला है सल्फर डाइऑक्साइड, इसको, इसका नेचर अगर हम जानने की कोशिश करें तो वो एसिडिक इन नेचर होंगे। नेक्स्ट प्रॉपर्टी है रिएक्शन विद water. Metals या Non metals जब water के साथ रिएक्ट करते हैं तो वो क्या फॉर्म करते हैं। तो पहले हम बात कर लेते हैं मेटल्स की। मेटल्स water के साथ जब रिएक्ट करते हैं तो वो प्रोडक्ट बनाते हैं metal hydroxide. For example sodium एक मेटल है, कोई भी मेटल आप ले सकते हैं, उसको जब हम water से रिएक्ट कराते हैं तो हमारे पास मिलता है सोडियम हाइड्रोक्साइड। क्या मिलेगा? Sodium hydroxide.
अब सोडियम water के साथ बहुत ही ज़्यादा रिएक्ट करता है और वो फायर भी कैच कर सकता है। इसलिए सोडियम जो मेटल होती है, हम उसको जनरली कैरोसिन में डुबा कर रखते हैं, क्योंकि उसको वहाँ कैरोसिन के अंदर water प्राप्त नहीं हुआ और water के साथ वो बहुत ही ज़्यादा विगरसली रिएक्ट करता है, आग पकड़ सकता है। अब हम बात करते हैं Non metals की। Non metals water के साथ जनरली कोई भी रिएक्शन नहीं दिखाते हैं, ठीक है। अब इसमें एक छोटा सा एग्जाम्पल है फॉस्फोरस का। फॉस्फोरस एक Non metal है, वो पानी के साथ रिएक्शन नहीं करता है, लेकिन अगर हम उसको खुले में छोड़ें तो वो एयर के साथ बहुत विगरसली, ठीक है, एयर के साथ बहुत ही विगरसली रिएक्ट करता है और phosphorus can also catch fire, so it is kept in water, क्योंकि water में भले ही oxygen हो लेकिन वो इतनी ज़्यादा मात्रा में नहीं होती कि वो उसके साथ बहुत ही विगरसली रिएक्ट करे। So that's why phosphorus is kept in water. अब इसके बाद हम आगे पढ़ेंगे reaction with acids and reaction with bases. Metals और Non metals का एक्शन और बेसिस के साथ क्या रिएक्शन होता है, इसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।